हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel thesciencetop में। आज की क्लास में हम भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित एक इंपॉर्टेंट टॉपिक राष्ट्रपति से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए हैं। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत के राष्ट्रपति की तुलना निम्नलिखित में से किससे करना सर्वाधिक उचित है? ऑप्शन हमारे पास ए अमेरिका के राष्ट्रपति से, बी ब्रिटेन के सम्राट से, सी फ्रांस के राष्ट्रपति से और डी श्रीलंका के राष्ट्रपति से। तो इसका राइट आंसर होगा बी ब्रिटेन के सम्राट से। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? ऑप्शन हमारे पास ए राष्ट्रपति, बी विरोधी दल का नेता, सी प्रधानमंत्री और डी भारत सरकार का मुख्य सचिव। तो इसका राइट आंसर होगा ए राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियां किसमें निहित होती हैं? ऑप्शन हमारे पास ए राष्ट्रपति, बी व्यवस्थापिका, सी कैबिनेट में, डी उच्च सदन में। तो इसका राइट आंसर होगा ए राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? ऑप्शन हमारे पास ए राष्ट्रपति, बी उपराष्ट्रपति, सी लोकसभा अध्यक्ष और डी प्रधानमंत्री। तो इसका राइट आंसर होगा ए राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में सभी रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? ऑप्शन है हमारे पास ए रक्षा मंत्री, बी आर्मी स्टाफ का अध्यक्ष और एयर मार्शल, सी प्रधानमंत्री और डी भारत का राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर होगा डी भारत का राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने के पात्र बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु पूर्ण होनी चाहिए। ऑप्शन है हमारे पास ए 21 वर्ष, बी 25 वर्ष, सी 30 वर्ष और डी 35 वर्ष। तो इसका राइट आंसर होगा डी 35 वर्ष। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधी विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? ऑप्शन हमारे पास ए संसदीय समिति, बी निर्वाचन आयोग, सी लोकसभा अध्यक्ष और डी उच्चतम न्यायालय। तो इसका राइट आंसर होगा डी उच्चतम न्यायालय। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित किया जाता है। ऑप्शन है हमारे पास ए लोकसभा अध्यक्ष द्वारा, बी निर्वाचन आयोग द्वारा, सी प्रधानमंत्री द्वारा और डी संसदीय मामलों के मंत्री द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा बी निर्वाचन आयोग द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में किसके चुनाव में आनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? ऑप्शन है हमारे पास ए राज्यसभा सदस्य, बी उपराष्ट्रपति, सी विधान परिषद सदस्य और डी राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर होगा डी राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रपति चुनाव संबंधी मामले किसके पास भेजे जाते हैं? ऑप्शन है हमारे पास ए चुनाव आयोग, बी उच्चतम न्यायालय, सी संसद और डी उपराष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर होगा बी उच्चतम न्यायालय। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार प्रसार हेतु कितना समय मिलता है? ऑप्शन है हमारे पास एक माह, बी दो माह, सॉरी दो सप्ताह, सी एक सप्ताह और डी तीन सप्ताह। तो इसका राइट आंसर होगा बी दो सप्ताह। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? ऑप्शन है हमारे पास ए छः वर्ष, बी पाँच वर्ष, सी चार वर्ष और डी तीन वर्ष। तो इसका राइट आंसर होगा बी पाँच वर्ष। अगला क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल में होते हैं। ऑप्शन है हमारे पास ए संसद के सभी सदस्य और विधानसभाओं तथा परिषदों के सभी सदस्य, बी संसद के दोनों सदनों तथा विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, सी संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य और डी संसद के दोनों सदनों के सभी निर्वाचित सदस्य। तो इसका राइट आंसर होगा संसद के दोनों सदनों तथा विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। ऑप्शन हमारे पास ए भारत के प्रधानमंत्री द्वारा, बी लोकसभा के द्वारा, सी भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा और डी संसद द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा डी संसद द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जाता है? ऑप्शन है हमारे पास ए लोकसभा, बी संसद के किसी भी सदन द्वारा, सी राज्यसभा और डी उपयुक्त किसी के द्वारा नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा बी संसद के किसी भी सदन द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। ऑप्शन है हमारे पास ए अविश्वास प्रस्ताव लाकर, बी कानूनी कार्यवाही से, सी संविधान संशोधन से और डी महाभियोग द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा डी महाभियोग द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। कार्यकाल पूर्ण होने पर पहले भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? ऑप्शन है हमारे पास ए प्रधानमंत्री, बी उपराष्ट्रपति, सी उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और डी संसद द्वारा महाभियोग लगाकर। तो इसका राइट आंसर होगा डी संसद द्वारा महाभियोग लगाकर। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
संसद में राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव पास करने के लिए कितने सदस्यों का समर्थन चाहिए? ऑप्शन हमारे पास ए, सदन में उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों में से कम से कम दो बटा तीन सदस्य, बी सदन के कुल सदस्यों में से कम से कम दो बटा तीन सदस्य और सी सदन के कुल सदस्यों में से बहुसंख्यक सदस्य, डी सदन के विशेष बहुमत। तो इसका राइट आंसर होगा बी सदन के कुल सदस्यों में से कम से कम दो बटा तीन सदस्य। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के राष्ट्रपति को कार्य अवधि की समाप्ति के पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है। ऑप्शन है हमारे पास ए सत्ताधारी राजनीतिक दल द्वारा, बी महाभियोग द्वारा, सी प्रधानमंत्री द्वारा और डी न्यायालय में ट्रायल द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा महाभियोग द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है? ऑप्शन हमारे पास ए भारत का मुख्य न्यायाधीश, बी प्रधानमंत्री, सी अटॉर्नी जनरल, डी महाधिवक्ता के मुख्य न्यायाधीश। तो इसका राइट आंसर होगा ए भारत का मुख्य न्यायाधीश। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत का राष्ट्रपति अपना न्याय पत्र किसे संबोधित करता है? ऑप्शन है हमारे पास ए प्रधानमंत्री, बी उपराष्ट्रपति, सी भारत के मुख्य न्यायमूर्ति और डी लोकसभा अध्यक्ष। तो इसका राइट आंसर होगा बी उपराष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, जब राष्ट्रपति मृत्यु, त्यागपत्र, पदच्युत या अन्य कारणों से अपने कर्तव्य को नहीं निभा सकता है तो राष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है? ऑप्शन है हमारे पास ए पाँच वर्ष, बी एक वर्ष, सी डेढ़ वर्ष और डी छः माह। तो इसका राइट आंसर होगा डी छः माह।